नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में बिना किसी एडवर्टीजमेंट के पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या whatsapp कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
हेलो दोस्तों, आप सारे व्यूअर्स का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से uppsc ro aro 2022 के लिए study for civil services का जो पेड ग्रुप रनिंग है उसमें मॉड्यूल वाइज कोर्स कराया जा रहा है। मॉड्यूल नंबर 5 इंग्लिश मीडियम का हम लोग वीडियो इसमें कंप्लीट करेंगे। यहाँ से शुरुआत करते हैं, हिस्ट्री पोर्शन है। यहाँ पर एंशिएंट हिस्ट्री ऑफ इंडिया से हमको शुरू करना है। हिस्ट्री में, अ, प्री हिस्टोरिक, प्रोटो हिस्टोरिक और हिस्टोरिक पीरियड में रफली डिवाइड किया गया। फिर फर्दर यहाँ पे सब डिवीजन्स हैं और, और फर्दर वहाँ पे सब डिवीजन्स हैं। प्री हिस्टोरिक में स्टोन एज आ जाती है जिसको पाषाण काल बोलते हैं। प्रोटो हिस्टोरिक में आपका इंडस सिविलाइजेशन, वैदिक सिविलाइजेशन आ जाएंगे, ठीक है। ये आ चुका है एग्जाम में बीपीएससी में कि इंडस वैली जो है किस में आएगा, ये प्रोटो हिस्टोरिक में आएगा। हिस्टोरिक पीरियड में जो है शुरुआत कहाँ से होती है, सिक्स सेंचुरी बीसी से मानी जाती है। अब स्टोन एज को जो है इक्विपमेंट्स पर डिवाइड किया गया है क्योंकि, अ, जो भी हम आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस खोजते हैं उसमें मेनली, अ, इक्विपमेंट्स ही मिले हैं, औजार और टूल्स मिले हैं। उसी के आधार पर, अ, ये पता चल पाया है कि किस तरीके से मानव ने अपना विकास किया और अपनी आदतों का विकास किया। आदतों का मतलब यहाँ पर, अ, उनकी लाइफस्टाइल के रिलेटेड चेंजेस से है। वो कैसे है वो अभी आ, आप आगे समझेंगे। जैसे प्री स्टोन एज है यानी प्रारंभिक पाषाण काल, उसमें जो औजार मिले हैं उनको दो तरीके से डिवाइड किया गया है। एक है चॉपर चॉपिंग या पेबल कल्चर इसको कहा गया है और एक है एक्चुलियन कल्चर। एक्चुलियन कल्चर, कल्चर में जो मेन टूल्स मिले हैं वो, अ, हाथ कुल्हाड़ी मिली है, ठीक है, हस्त कुठार या हैंड एक्स, और दूसरी है क्लीवर, ठीक। तो चॉपर चॉपिंग जो है फर्स्ट कहाँ पे, अ, डिस्कवर की गई थी, सोहान या सोन रिवर वैली में, ठीक है। इसको सोहान कल्चर बोला जाता है जो कि पाकिस्तान में है, ठीक है। इसी तरीके से एक्विलियन कल्चर कहा जाता है हस्तकुठार सभ्यता। हस्तकुठार सबसे पहले कहाँ खोजी गई थी, अठारह सौ चौंसठ में 28 सितंबर को प्रोफेसर किंग के द्वारा वड मदुरई में और तिरापक्कम मद-, अ, मद्रास में, ठीक। हैंड एक्स को मद्रास से खोजा गया था, इस वजह से इसको मद्रासी कल्चर भी कहा जाता है। इस कल्चर से जो अदर टूल्स पाए गए हैं वो कौन-कौन से हैं, हैंड एक्स कल्चर से क्लीवर, स्क्रेपर और कोर या फिर क्रोड, ठीक। और फादर ऑफ प्री हिस्टोरी कहा जाता है रॉबर्ट ब्रूस फुट को। In India father of prehistory was geologist Robert Bruce Foote. ये आ चुका है एग्जाम में, ये फैक्ट इस वजह से यहाँ दिया है। रॉबर्ट ब्रूस फुट ने डिस्कवर किया था स्टोन एज टूल कहाँ से, पल्लवरम मद्रास से। अच्छा, यहाँ पे जो प्लेसेस के नाम आएंगे जैसे पल्लवरम आएगा, वडमदुरई आएगा, अथिरापक्कम आएगा, ठीक। तो इनमें आपको ध्यान रखते हुए चलना है कि ये किस काल के हैं। इस समय हम स्टोन एज में चल रहे हैं यानी कि पैलियोलिथिक पीरियड में, तो ये पैलियोलिथिक साइट्स हो गई, ध्यान रखना है इसको क्योंकि कई बार मैचिंग में आ जाता है। पैलियोलिथिक साइट्स कौन सी हैं, आगे हम मीजोलिथिक पढ़ेंगे, फिर नियोलिथिक साइट्स पढ़ेंगे, तो उसमें आ जाता है इस तरीके से।
एल कैम्ब्रिज की टीम ने एक जो है एक्सपीडिशन किया था जिसको लीड किया था डी टेरा ने, और यहाँ पे रिसर्च किया था सोहान घाटी में, ठीक है, 1935 में। बेलान वैली जो है यहाँ पे रिसर्च किया गया था जी आर शर्मा के द्वारा, जो कि इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से संबंधित है। इन्होंने 44 आर्कियोलॉजिकल साइट्स यहाँ पे खोजी थी और पाया था कि लोअर पैलियोलिथिक पीरियड की हैं, यानी कि निम्न पाषाण काल की हैं। बेलान रिवर वैली जो कि मतलब टोन्स रिवर की ट्रिब्यूटरी है बेलान रिवर, यहाँ पे ये कहाँ से निकलती है? सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट उत्तर प्रदेश से, और टोन्स रिवर को ज्वाइन करती है इलाहाबाद में मिर्जापुर के थ्रू। ये एरिया बहुत फेमस है आर्कियोलॉजिकल फाइंडिंग्स के लिए और इसको text book of Indian pre history कहा जाता है। भारतीय प्रागैतिहासिक काल का इसको टेक्स्ट बुक क्यों कहते हैं, ये आ, मतलब जानना जरूरी है आपको। तो पैलियोलिथिक साइट भी है बेलान वैली, मीजोलिथिक साइट भी है, न्यूलिथिक साइट भी है। तीनों ही कालों के यहाँ पर एविडेंसेस मिले हैं, पैलियोलिथिक, मीजोलिथिक, नियोलिथिक। पुरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नवपाषाण काल, तीनों ही से संबंधित यहाँ पे एविडेंसेस मिले बेलान घाटी से, इस वजह से ये काफ़ी ज़रूरी है। टूल्स के अलावा यहाँ से कई सारे बोन मेड मदर गॉडेस के यहाँ पे स्टैचू मिली है, ठीक है, बेलान वैली से। लोहंदा नाला रीजन से बेलान वैली से मिली है, जिनको कौशाम्बी के म्यूजियम में रखा गया है। जो मिडिल पैलियोलिथिक पीरियड है, यानी कि जो मध्य पाषाण काल है, इसको फ्लेक कल्चर भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर फ्लेक टूल्स मिले हैं। फ्लेक यानी कि हम लोग कह सकते हैं जो छोटे छोटे टूल्स बनाए जाते थे क्वार्टजाइट स्टोन्स के। अच्छा, यहाँ पे हम औजारों को अगर ध्यान से देखेंगे, ये कुछ पैलियोलिथिक टूल्स हैं, यानी कि पुरापाषाण काल के यह टूल्स हैं। इस तरीके से आप देखेंगे कि ये पूरे स्टोन के शेप में हैं और थोड़े से बड़े हैं। जब ये हम मीजोलिथिक पीरियड में जाएंगे तो वो टूल्स जो है फ्लेक फॉर्म में आ जाते हैं, यानी कि छोटे छोटे आ जाते हैं और पेबल्स से छोटे छोटे पत्थरों से बनाए जाते हैं। और जब हम नवपाषाण काल में जाएंगे तो वो जो टूल्स देखने को मिलेंगे वो ज़्यादा ब्लेड लाइक यानी कि धारधार होते जाएंगे, ज़्यादा धार धार होगी उनमें, और वो ज़्यादातर बोन में इम्प्लीमेंट किए गए होंगे, यानी कि छोटे छोटे ब्लेड जो है लगाए गए होंगे बोन्स में, हड्डियों में। तो जिस प्रकार मानव अपनी प्रगति करता गया, उनके टूल्स भी उतनी ही प्रगति करते गए और धारदार और छोटे होते गए। तो फलक कल्चर या फलक सभ्यता या फ्लेक कल्चर किसको कहा जाता है? मिडिल पैलियोलिथिक पीरियड को ध्यान रखना है। और यहाँ के टूल्स जो है मीजोलिथिक या मिडिल पैलियोलिथिक पीरियड के, ये बने होते थे क्वार्टजाइट स्टोन्स के। सिहावल जो है ये एंशिएंट साइट है लोअर पैलियोलिथिक पीरियड की, यानी कि निम्न पाषाण काल की। और संघाव केव्स ये भी पाकिस्तान में है, ये लोअर पैलियोलिथिक पीरियड की साइट है, तो ये ध्यान रखिएगा। सिहावल संघाव दोनों कहाँ की साइट है? लोअर, ये लोअर प्रीलिथिक पीरियड की है और संघाव है ये लोअर पैलियोलिथिक पीरियड की है। पैलियोलिथिक एज, पैलियोलिथिक पीरियड के हम और फीचर्स देखें तो यहाँ पे देखेंगे कि केवल निम्न पाषाण काल के एविडेंसेस कहाँ से मिले हैं? सिंघी तालाब से, नागौर डिस्ट्रिक्ट राजस्थान से। पैलियोलिथिक साइट्स वैसे ऑल ओवर इंडिया यहाँ पे पाई गई हैं। निम्न पाषाण काल की यहाँ पर केवल सिंघी तालाब है नागौर डिस्ट्रिक्ट राजस्थान में। सबसे ज़्यादा पैलियोलिथिक साइट्स कहाँ से पाई गई हैं? गंगा और इंदूस से।
यहाँ की घाटियों से। पैलियोलिथिक साइट जो है डिस्कवर की गई है मारवाड़, मेवाड़ से भी, ठीक है। माउंट्स ऑफ एशेस यानी कि राख के टीले जो हैं, ये थोड़ा सा यहाँ पे आप देखेंगे कि माउंट्स ऑफ एशेस जो है ये कहाँ का फीचर है, ये नियोलिथिक पीरियड का फीचर है। हालांकि यहाँ पे लिख गया है तो खैर इसको यहाँ पे स्टडी कर लेते हैं। माउंट्स ऑफ एशेस ये साउथ इंडियन साइट्स पल्लावल्लई आंध्र प्रदेश, उत्तनूर आंध्र प्रदेश, पिकलीहाल, ब्रह्मगिरी, मस्की से मिले हैं, जो कि नियोलिथिक साइट है। ये पैलियोलिथिक साइट नहीं है, ये नियोलिथिक साइट है, ध्यान रखिएगा, आगे हम इसको देखेंगे, ठीक है। डॉलमेन जो वर्ड है इसका मतलब होता है मेगालिथिक टॉम्ब, जो कि डेड या फिर कब्र के ऊपर बहुत बड़े बड़े ये मकबरे टाइप के पत्थर से बनाए जाते थे, ये होते थे डॉलमेन। पाषाण काल के व्यक्तियों की लाइफ बहुत नेचुरल थी, जैसे कि जरावा ट्राइब वगैरह जो अभी भी कुछ बहुत पुरानी ट्राइब है वो देखने को मिलती है, जो कच्चा मांस खाते हैं और बिना पका खाना खाते हैं और पत्ते वगैरह पहनते हैं, ठीक। Man of this era was hunter and food collector. मानव जो था वो हंटर और फूड कलेक्टर था, उसको नहीं पता था कि मतलब पशुपालन करके भी जो है खाद्य पदार्थ निकाले जा सकते हैं और कृषि करके भी अपना जीवन यापन किया जा सकता है, ठीक। ये नहीं पता था मानव को। ये कब पता चलता है अभी हम आगे देखेंगे। There was a drastic decrease in temperature during this period. Palaeolithic period में जो है ड्रास्टिक डिक्रीज इन टेम्परेचर देखने को मिलता है। मिडिल पैलियोलिथिक पीरियड का साइट जो है वो कहाँ पे है, मध्य पाषाण काल की, ये है नेवासा महाराष्ट्र में, ठीक। मिडिल पैलियोलिथिक पीरियड में क्वार्ट्जाइट स्टोन्स रिप्लेस कर दिए गए थे जस्पर, चर्ट और फ्लिंट टूल्स, फ्लिंट के बने टूल्स या फिर स्टोन्स के द्वारा। मतलब क्वार्ट्जाइट स्टोन अब आ गए थे मिडिल पैलियोलिथिक पीरियड में जस्पर, चर्ट और फ्लिंट में। तो यहाँ पर ज़्यादा फ्ले, फ्लेक टूल्स देखने को मिलते हैं मिडिल पैलियोलिथिक पीरियड में, हमने आपको बताया, ठीक है। इसको फलक कल्चर भी कहा जाता है और ये लिवोलिस टेक्निक से बनाए जाते थे। ह्यूमन लाइक क्रिएचर जो सबसे पहले हमको देखने को मिले हैं वो जिनको हम होमिनिड बोलते हैं, फर्स्ट होमिनिड फॉसिल जो कहाँ से ऑब्टेन किया गया है, हथनौरा से। हथनौरा नर्मदा घाटी पर जो है मध्य प्रदेश में, वहाँ से देखा गया है और ये कई बार पूछा भी जा चुका है। और ये जो हमको एंथ्रोमॉर्फिक फॉसिल मिला था वो किस ह्यूमन फॉर्म का था, होमो इरेक्टस का था, ध्यान रखिएगा। अगर बहुत डीप में अगर सवाल आ गया जियोलॉजी से तो पूछ लेंगे इसमें। First evidence of humans in India has been found from western Narmada region, Madhya Pradesh, Hathnora, ठीक है। और मेहरगढ़ एक काफ़ी इंपॉर्टेंट साइट है, ये हड़प्पन साइट भी है, पैलोलिथिक साइट भी है, ठीक, बलूचिस्तान में। Earliest evidences of domesticated buffalo was obtained from Mehrgarh in the Indian subcontinent. भारतीय उपमहाद्वीप में अगर देखें तो पशुपालन के सबसे पहले साक्ष्य मेहरगढ़ में मिलते हैं, ठीक है। लेकिन ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट की बात हो रही है, अगर इंडिया में अगर पूछे तो उसका आंसर दूसरा होगा, अभी हम आगे देखेंगे। एनिमल फुटप्रिंट्स जो है ये एक्विलियन टूल्स के साथ ही कहाँ पे मिले हैं, अथिरापक्कम तमिलनाडु में। और evidences of oldest huts have been found from Paisara Bihar, Paisara Bihar से ओल्डेस्ट हट्स के साक्ष्य मिले हैं। एनसीईआरटी में एक मैप दिया हुआ है फेमस आर्कियोलॉजिकल साइट्स का, इसको आपको जरूर देखना चाहिए। वैसे तो और भी बहुत सारी साइट्स हैं, लेकिन इनमें जरूर आपको पता होना चाहिए। जैसे इनमें क्लासीफाई करके दिया हुआ है इस मैप में, पैलियोलिथिक साइट कौन सी है, मेगालिथिक कौन सी है और नियोलिथिक कौन सी है, ठीक, ये सब दिया हुआ है। जैसे बुर्जहोम जो है ये कैसी साइट है, ये नियोलिथिक साइट है। चिरांद जो है ये नियोलिथिक साइट है, ठीक। कोलीडिवा ये नियोलिथिक साइट है। महागढ़ा जो नियोलिथिक साइट है, हम इसके बारे में पढ़ेंगे अभी, ये मॉडर्न सिटीज़ हैं कोलकाता वगैरह। और ये दाउजली हार्डिंग ये भी आपकी नियोलिथिक साइट है। इसके बाद हम देखेंगे इसमें अर्ली विलेजेस कहाँ पे मिले हैं? इनाम गाँव में मिले हैं, इसके बारे में देखेंगे। पैलेोलिथिक साइट है हुंगासी, कर्नाटक में। हल्लूर जो है ये आपकी नियोलिथिक साइट है। ब्रह्मगिरी ये मेगालिथिक साइट है। पयमपल्ली ये आपकी नियोलिथिक साइट है। आदिचनल्लूर ये आपकी मेगालिथिक साइट है। और ये भीमबेटका है, ये भी आपकी पैलोलिथिक साइट है। भीमबेटका अपनी पेंटिंग्स के लिए काफ़ी फेमस है, इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे हम लोग। और मेहरगढ़ जो है ये तो हड़प्पन साइट या चालकोलिथिक साइट भी है और आपकी आ, हम लोग कह सकते हैं नियोलिथिक साइट भी है और पैलोलिथिक साइट भी है, पैलोलिथिक एविडेंसेस भी यहाँ से मिले हैं। वो मीजोलिथिक पीरियड पे आ चुके हैं। मीजोलिथिक दो वर्ड से बना है, मिडिल और लिथोस, तो मतलब यहाँ पर मध्य पाषाण काल है, इसको अर्ली या फिर प्रोटो नियोलिथिक पीरियड भी कहा जाता है और इसको ट्रांजिशनल फेज या संक्रमण काल भी कहा जाता है। The first information about the Mesolithic period in India came in 1867, जब कार्ल कार्लाइल ने सबसे पहले माइक्रोलिथ्स यहाँ पर डिस्कवर किए थे विंध्य रीजन से। माइक्रोलिथ जो है मेन फीचर किसका है? मीजोलिथिक साइट का है। माइक्रोलिथ से आप समझ गए होंगे छोटे छोटे पत्थरों से बने टूल्स यहाँ पे देखने को मिलते हैं और धारदार होते हैं, ब्लेड जैसे होते हैं। Human skeletons were first found from India in Mesolithic period. Bharat में जो ह्यूमन स्केलेटन मिले थे वो सबसे पहले या सबसे पुराने मीजोलिथिक पीरियड के मिले हैं। माइक्रोलिथ जो है इसको मीजोलिथिक पीरियड से हम जोड़ के देखते हैं, धारदार टूल्स होते हैं यहाँ पे और छोटे छोटे होते हैं। चौदह ह्यूमन स्केलेटन्स यहाँ पे लंगनाज रीजन गुजरात से मिले मीजोलिथिक पीरियड के। Large number of implements made of bones and horns, यहाँ पे uh, सींगों के और हड्डियों के कई सारे यहाँ पे टूल्स देखने को मिलते हैं मद्दाहा में, ठीक है। मद्दाहा इसको तो इस तरीके से भी कहीं कहीं स्पेलिंग लिखी गई है, M A H A D A H A इस तरीके से भी लिखा गया है, ठीक है। इसको पढ़ते मद्दाहा है लेकिन लिखते महादाहा की तरह है। ये जो है प्रतापगढ़ में है और इसको महागढ़ा से कंफ्यूज नहीं करिएगा। महागढ़ा जो है वो एक नियोलिथिक साइट है जबकि मद्दाहा एक मीजोलिथिक साइट है। पुरातत्व विमर्श नाम से एक किताब लिखी थी किसने? जयनारायण ने। उन्होंने सराय नाहर राय दमदमा और मद्दाहा से जो बोन इंप्लीमेंट्स और कई सारे ऑर्नामेंट्स बोन से बने हुए देखे थे उनके बारे में उल्लेख किया है। एविडेंसेस यहाँ पे गार्लैंड यानी कि एक माला के मिलते हैं जो एंटीलोप रिंग से बनाए गए हैं, ठीक है। दमदमा में इकतालीस ह्यूमन ग्रेव्स मिलती हैं। दमदमा एक मीजोलिथिक साइट है प्रतापगढ़ में ही और एक ग्रेव यहाँ पर मिलती है चार ह्यूमन स्केलेटन्स के साथ सराय नाहर राय में। मीजोलिथिक से स्मॉल टूल स्मॉल टूल्स के अलावा सत्रह ह्यूमन स्केलेटन यहाँ पे मिले हैं लेखिया से, जो कि विंध्या रीजन में है। एक आइवरी पेंडेंट यहाँ पे देखने को मिलता है, हाथी दांत से बना हुआ पेंडेंट, और कई सारे बोन से बने हुए टूल्स यहाँ पे देखने को मिलते हैं। डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स सबसे पहले यहाँ पे डिस्कवर किया गया था मीजोलिथिक पीरियड में, और अर्लीस्ट एविडेंस जो डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स के मिले हैं इंडिया में वो मिले हैं आदमगढ़ होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट मध्य प्रदेश से और बागौड़ यानी कि भीड़ भीलवाड़ा डिस्ट्रिक्ट राजस्थान से। तो इंडियन सब कॉन्टिनेंट से अगर पूछे तो पशुपालन के सबसे पहले साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? मेहरगढ़ से। लेकिन अगर इंडिया में पूछे तो कहाँ से मिले हैं? आदमगढ़ से, ध्यान रखना है आपको। भीमबेटका की पेंटिंग्स काफ़ी फेमस हैं और ये प्री हिस्टोरिक रॉक पेंटिंग्स हैं, पूरा पाषाण काल की है। रायसेन डिस्ट्रिक्ट मध्य प्रदेश में ये भीमबेटका केव्स जो है यहाँ पे पेंटिंग्स देखी गई थी। बागौर जो है इंडिया लार्जेस्ट मेगालिथिक साइट है और ये राजस्थान में है। ऑक्स, शीप, गोट, पिग्स ये सबसे पहले रेस किए जाने वाले लाइव स्टॉक्स थे, ये ध्यान रखना है आपको।
बागावर का एक्सकवेशन किसने कराया था? वी एन मिश्रा ने। मद्दाहा जो है पट्टी प्रतापगढ़ में, ये एक मीजोलिथिक साइट है और यहाँ पे एक स्लॉटर हाउस यानी बूचड़ खाने के भी साक्ष्य मिले हैं। नियोलिथिक साइट्स के बारे में अगर हम देखें तो सबसे पहले ली मेजुराई ने यहाँ पे डिस्कवर किया था। एक पॉलिश्ड सेल्ट यहाँ से खोजा था टोन्स रिवर वैली से इलाहाबाद रीजन में। न्यूलिथिक पीरियड जो है ये स्टार्ट होने का माना जाता है जब यहाँ पर पॉलिश्ड टूल्स यहाँ पे यूज़ की जाने लगे थे, यानी कि बहुत पतले पतले और धारदार जब टूल्स यहाँ पे यूज़ किए जाने लगे थे चाकू जैसे, ठीक है, मतलब रफली चाकू जैसे, पत्थर की चाकू, यहाँ पे चीजल प्लैंक और पॉलिश टूल्स यहाँ पे देखने को मिलते हैं। बोर्नियो की गुफाओं से आठ हज़ार से सॉरी अस्सी हज़ार से एक लाख वर्ष पूर्व के मॉडर्न मैन के साक्ष्य मिले हैं। नियोलिथिक साइट जो महागढ़ा है ये विंध्य रीजन में पाई जाती है, ये सत्तर किलोमीटर दूर है इलाहाबाद से, रिवर यमुना की वैली में है, ठीक है। ऐश माउंट्स जो है ये साउथ इंडिया से मिले हैं, पिकली हाल वगैरह से, इसके बारे में ऊपर ही देख चुके हैं। और ओल्डेस्ट स्टोव के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? चूल्हे के, बिला सुरगाम, कुरनूल डिस्ट्रिक्ट आंध्र प्रदेश से। वर्ल्ड के कॉन्टेक्स्ट में न्यूलिथिक पीरियड जो है नाइन हज़ार बीसी शुरू होता है, इंडिया कॉन्टेक्स्ट में ये लेट शुरू होता है चार हज़ार बीसी से, ध्यान रखिएगा। और न्यूलिथिक टर्म जो है सबसे पहले जॉन लुबाक ने दिया था, उनकी एक बुक आई थी प्री हिस्टोरिक टाइम्स, उसने उसमें उन्होंने न्यूलिथिक पीरियड का उल्लेख किया था। गॉर्डन चाइल्ड ने जो है न्यूलिथिक रिवॉल्यूशन टर्म यूज़ किया है और ग्रेन प्रोड्यूसिंग कल्चर इसको कहा है, क्योंकि तेजी से जो है कृषि ने फ्लोरिश किया था इसमें, ठीक। और आग का आविष्कार भी इसी पीरियड में होने का माना जाता है, ठीक। मेहरगढ़ जो है ये अर्लीस्ट और क्लियरेस्ट एविडेंस यहाँ से मिलते हैं नियोलिथिक एविडेंस के, और यहाँ पे हमको क्लियर ट्रांजिशन देखने को मिलता है किस तरीके से एक हंटर और फूड कलेक्टर से मैन जो है उसने एनिमल हस्बेंड्री सीखी और सस्टेनेबल एग्रीकल्चर सीखा। आलचिन पति पत्नी, आलचिन दंपत्ति और बी के थापर ने एक्नॉलेज किया था सबसे पहले कि नियोलिथिक कल्चर का इन्फ्लुएंस जो है हमको चाइना से मिलता है, मतलब चाइना में पहले डेवलप हुआ और धीरे धीरे नॉर्थ इंडिया में फैलता चला गया। न्यूलिथिक कल्चर को भी दो फेज में डिवाइड किया गया है, नॉन पॉटर एज और pottery period. Non pottery period यहाँ पे, यहाँ पे मतलब बर्तन वगैरह नहीं मिले हैं, जिसको वेयर बोलते हैं इंग्लिश में, कोई वेयर नहीं मिला है। और दूसरे में पॉटरी मिली है जिसमें कई तरीके की पॉटरी है, उसमें भी सब डिवीजन है, ब्लैक, ओकरे कलर्ड, ये सब। ग्रेन सबसे पहले प्रोड्यूस किए गए थे नीलोथिक पीरियड में। वीट रिवोल्यू वीट कल्टीवेशन स्टार्ट हुआ था इसमें सबसे पहले। हम मान के चलते हैं कि वर्ल्ड में कहीं भी अगर एग्रीकल्चर हुआ था पूरी दुनिया में तो सबसे पहले वीट उगाया गया था। भारत के संदर्भ में चावल उगाया गया था, चावल और बार्ली वगैरह। According to latest research, the earliest evidence of agriculture in Indian subcontinent has been reported from Lahuradewa. Lahuradewa Sant Kabir Nagar से ओल्डेस्ट एविडेंस इंडिया में एग्रीकल्चर के देखे गए हैं। यहाँ सबसे पहले चावल के साक्ष्य मिले हैं, ठीक। इससे पहले माना जाता था कि जो मेहरगढ़ है वहीं पर सबसे पहले जो है इंडियन सबकॉन्टिनेंट में राइस के एविडेंस मिले थे, लेकिन लेटेस्ट रिसर्च जो आया था 2005 वगैरह में तो लाहुरादेव साइट में लेटेस्ट एविडेंस मिले थे और ये अभी भी माना जा रहा है। और अर्लीस्ट राइस एविडेंस कोलीडिब्बा इलाहाबाद से मिले हैं। Earliest evidence of wheat barley cultivation ये हमको बलूचिस्तान साउथ एशिया से देखने को मिलते हैं। पाँच दिसंबर 2021 को ये आरोप पेपर हुआ था। इसमें देखिए पूछा गया है उत्तर प्रदेश की सांस्कृतिक विरासत के संदर्भ में कौन सा कथन सही है। अनेक उत्खनित पुरास्थलों से वैश्विक संदर्भ में कृषि के प्राचीनतम प्रमाण प्राप्त हुए हैं संत कबीर नगर लहुरादेव से, ठीक है, सही है ये। प्राचीनतम प्राप्त कृषि अन्य जौ और धान है। अब देखिए धान तो है क्योंकि ये मिला था लहुरादेव में, और जौ भी फिर बाद में उगाया गया था, क्योंकि हम यहाँ पर ऊपर ही बता चुके हैं कि उत्तर प्रदेश की सांस्कृतिक विरासत के संदर्भ में बात कर रहे हैं। अगर पूरे वर्ल्ड में देखें, पूरे विश्व भर में अगर देखें तो सबसे पहले क्या उगाया गया था? वीट, ठीक है। लेकिन इंडिया में सबसे पहले क्या उगाया गया था? राइस और ये जौ। तो यहाँ पे दोनों सही होना चाहिए। हालांकि आयोग ने सेकंड वाले को इनकरेक्ट माना था, लेकिन कई लोगों ने इसमें अपना रिप्रेजेंटेशन दिया था और इसको, इस पर ऑब्जेक्शन रखा था, और हम भी ये मानते हैं as a study for civil services unit की दोनों कथन यहाँ पे सही हैं। करीब सात हज़ार बीसी में राइस का कल्टीवेशन चाइना की यांगत्से रिवर वैली से देखने को मिलता है। मेज़ का एविडेंस सबसे पहले मैक्सिको से देखने को मिलता है। मिलेट सबसे पहले उगाया गया था चाइना में, सोरघम उगाया गया था ईस्ट अफ्रीका में, मस्टर्ड सबसे पहले उगाया गया था साउथ ईस्ट एशिया में और ओट को यूरोप में, ठीक। तो ये यहाँ पे अभी तक के बात हो गई। डॉग स्केलेटन ह्यूमन स्केलेटन के साथ दफनाया हुआ बुर्जहोम में मिलता है, जो कि एक नियोलिथिक साइट है जम्मू कश्मीर में, हमने मैप में दिखाया था आपको। इसको डी टेरा और पीटरसन ने डिस्कवर किया था। चिरांद जो है एक सारण डिस्ट्रिक्ट बिहार में एक नियोलिथिक साइट है, यहीं पर, यहाँ पर कई सारे बोन टूल्स मिले हैं, कई सारे मतलब हड्डी से बने हुए औजार मिले हैं। ऐश माउंट्स ये देखने को मिलते हैं आपको आपके संगन कल्लू में, वेलारी डिस्ट्रिक्ट मैसूर कर्नाटक में, और यहाँ पे देखने को मिलते हैं पिकली हाल में, ठीक। अब यहाँ से चालकोलिथिक पीरियड शुरू होता है। चालकोलिथिक पीरियड में सारे इंडस वैली सिविलाइजेशन और pre Indus valley civilization, pre Harappan civilization ये वगैरह आ जाते हैं, ठीक। कॉपर जब यूज़ करने जाना शुरू हो गया था तब से यहाँ से चालकोलिथिक पीरियड शुरू हो जाता है। चालकोलिथिक साइट इंडिया में साउथ ईस्ट राजस्थान में देखने को मिलती है, वेस्टर्न मध्य प्रदेश में और वेस्टर्न महाराष्ट्र में और साउथ ईस्ट इंडिया में। साउथ ईस्ट राजस्थान में जो दो इंपॉर्टेंट साइट चालकोलिथिक पीरियड की देखी गई हैं वो है आहार और एक है गिलुंद। ये साइट जो है बानस रिवर वैली में पड़ती हैं। आहार जो है इसको तांबावती कल्चर भी कहा जाता है। यहाँ पे मड बिल्डिंग देखने को मिलती है गिलुंद में आहार के निकट, और कई जगह जो है मतलब पके हुए ईंट की भी देखने को मिलती है सेटलमेंट। कॉपर पीसेस जो है ये गिलुंद से मिले हैं। क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में चालकोलिथिक कल्चर को लगाने को आया था एक बार आरओ पेपर में ही, तो कायथा सबसे पहले आएगा, फिर आहार आएगा, फिर मालवा आएगा, फिर जोरवे आएगा। कायथा उज्जैन एमपी में, आहार जो है ये है उदयपुर राजस्थान में, मालवा एमपी में, जोरवे महाराष्ट्र अहमदनगर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है प्रेजेंट में। चालकोलिथिक पीरियड में सर्कुलर पिट ड्वेलिंग के साक्ष्य देखने को मिलते हैं आहार से, आहार गिलुंद मारमी बालाथल, ये चालकोलिथिक साइट ऑब्टेन की गई थी राजस्थान में, ठीक। मालवा कायथा एरन नवादा टोली ये मेजर साइट्स हैं वेस्टर्न मध्य प्रदेश की। नवादा टोली एक इंपॉर्टेंट चालकोलिथिक साइट है मध्य प्रदेश की, जो कि इंदौर के निकट पड़ती है। इसको एच डी संकालिया ने एक्सकेवेट किया था। मेजर साइट जो वेस्टर्न महाराष्ट्र से मिली है वो है जोरवे, नवासा और दायमाबाद अहमदनगर डिस्ट्रिक्ट में। चंदोली, सोनगांव, इनाम गांव, प्रकाश और नासिक में ये देखने को मिलती हैं साइट्स, ठीक, चालकोलिथिक साइट्स। ये सारी साइट जो है जोरवे कल्चर को बिलोंग करती हैं, जिनके बारे में हमने ऊपर बात की। चंदोली, सोनगांव, इनामगांव, प्रकाश, नासिक, पुणे में जोरवे कल्चर देखने को मिलता है। जोरवे साइट जो डिस्कवर की गई है उनमें से दायमाबाद जो है गोदावरी के किनारे वो सबसे बड़ी है। यहाँ पे जूट के साक्ष्य मिले हैं, कहाँ से? नेवासा से।
और burial of dead inside the house, यानी घर के अंदर शवाधान देखने को मिलता है नॉर्थ से साउथ डायरेक्शन में, कहाँ पर? नेवासा में, दायमाबाद में, चंदौली में, इनाम गाँव में, ठीक है, ये सब चालकोलिथिक कल्चर है महाराष्ट्र के। मदर गॉडेस की स्टैचू जो इनाम गाँव से मिली है, ऐसी स्टैचू हमको वेस्ट एशिया से देखने को मिलती है हड़प्पन पीरियड में। आर्थर ने स्कल्पचर जो है गरुड़ स्टाइल में बनाए गए मालवा राजस्थान से देखने को मिलते हैं, वहाँ पर वृषभ को एक रिलीजियस सेक्ट से जोड़ करके देखा जाता है। महाराष्ट्र में डेड बॉडी जो है नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में दफनाई जाती है, जबकि साउथ इंडिया में ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में दफनाई जाती हुई देखने को मिलती है। चालकोलिथिक सेटलमेंट्स के जो एविडेंस है साउथ इंडिया में वो ब्रह्मगिरी से मिले हैं, पिकलीहाल से, संगन कल्लू से, मस्की से, हल्लूर से, ठीक है। और for the first time in India Alexander Cunningham was appointed as the archaeological surveyor in 1861। पहले आर्कियोलॉजिकल सर्वेयर भारत के कौन थे? अलेक्जेंडर कनिंघम। 1871 में जब आर्कियोलॉजिकल सर्वे बना था, गवर्नमेंट के द्वारा एक डिपार्टमेंट बनाया गया था लॉर्ड कर्जन के समय पर, तो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के जो पहले जो कह सकते हैं डायरेक्टर जनरल कौन बने थे? जॉन मार्शल। ये अंतर ध्यान रखिएगा, जॉन मार्शल कौन है और आपके अलेक्जेंडर कनिंघम कौन है। और आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना कभी थी? लॉर्ड कर्जन के टाइम पीरियड में। नेशनल ह्यूमन म्यूजियम जो है इसको रिनेम किया गया था इंदिरा गांधी नेशनल म्यूजियम, जो कि भोपाल मध्य प्रदेश में है। सबसे ज़्यादा कॉपर एविडेंस कहाँ से मिले हैं? गुनेरिया मध्य प्रदेश से। भरतपुर जो साइट है वेस्ट बंगाल में, यहाँ से चालकोलिथिक पीरियड और नियोलिथिक के एविडेंस मिले हैं। अब इंडियन पॉलिटिक्स में आने से पहले यहाँ पर हम कुछ क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे जो हाल ही में पूछे गए हैं। अब यहाँ पे मीजोलिथिक साइट को हमको कैसे लगाना है? वेस्ट से ईस्ट की तरफ लगाना है, यानी कि इस डायरेक्शन में लगाना है। तो सबसे पहले हमको कौन सी साइट देखने को मिलेगी? सबसे पहले महदहा देखने को मिलेगी, प्रतापगढ़ में उत्तर प्रदेश में है, ठीक है, ये यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले हमारा हो जाएगा फोर। फिर यहाँ पे आ जाएगा लेखैया, ये विंध्य रीजन में देखने को मिलता है, थोड़ा सा ईस्ट की तरफ चला गया। फिर लेखिया हो गया, फिर हो गया पैसरा बिहार में है, और बीर भानपुर जो है ये वेस्ट बंगाल में है। तो इस तरीके से हम इसको अरेंज करते हैं, हमारा उत्तर हो जाएगा यहाँ पे सी। सी हो जाएगा फोर टू वन थ्री, यहाँ पे एब्सोल्युटली करेक्ट हो जाएगा। इस तरीके से भी सवाल आजकल बन रहे हैं। चार्टर एक्ट 1793 की अगर हम बात कर लें तो गवर्नर जनरल को ज़्यादा पावर यहाँ पे दी गई थी और उनका कंट्रोल बढ़ा दिया गया था। सबऑर्डिनेट प्रेसिडेंसी जो बॉम्बे और मद्रास की थी अब गवर्नर जनरल के कंट्रोल में आ गई थी। ईस्ट इंडिया कंपनी की जो मोनोपोली थी ट्रेड पर उसको 20 ईयर्स के लिए और आगे बढ़ा दिया गया था। कमांडर इन चीफ जो था वो गवर्नर जनरल की काउंसिल का मेंबर नहीं रहने वाला था आगे, अगर उसको जब तक अपॉइंट नहीं किया जाता। इसमें कहा गया था कि जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल के जो मेंबर्स थे, जो उनका स्टाफ वगैरह थे, उनकी जो तनख्वाह वगैरह है वो इंडियन रेवेन्यूज में से दी जानी थी। गवर्नर जनरल, गवर्नर और कमांडर इन चीफ, इन सभी का अपॉइंटमेंट जो है किसके द्वारा होने वाला था? ब्रिटिश साम्राज्य में ब्रिटिश शासक के द्वारा। सीनियर ऑफिशियल्स जो कंपनी के थे उनको इंडिया रोक छोड़ने से रोका गया था और अगर वो इंडिया छोड़ते थे बिना परमिशन के तो रेजिग्नेशन के समानांतर माना जाता था। इसमें कहा गया कि स्टाफ जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल के थे उनको इंडियन रेवेन्यू से पे किया जाएगा और ये प्रथा 1919 तक आगे जारी रहती है। 1919 से कह दिया गया था कि इंडियन रेवेन्यू से उनको पे नहीं किया जाएगा। कंपनी जो थी उसको पाँच लाख रुपए, पाँच लाख नॉट रुपए, पाँच लाख पाउंड देने की बात कही गई थी। ब्रिटिश गवर्नमेंट को कंपनी जमा करेगी बाकी सारे अपने खर्चे करने के बाद।
चार्टर एक्ट अठारह से ट्रेड मोनोपोली जो है इंडिया में ख़त्म हो गई थी कंपनी की, ठीक? और सारे ट्रेडर जो है ओपनली अब ब्रिटिश मर्चेंट जो भी थे भारत में आकर के ट्रेड कर सकते थे। हालाँकि कंपनी की मोनोपोली जो चाय में ट्रेड पर और चाइना के साथ ट्रेड पर थी वो अभी तक बनी रही थी। और सोवरेंटी जो थी ब्रिटिश क्राउन की, उसको पहली बार स्पष्ट रूप से बताया गया था कि कंपनी की जितनी भी टेरिटरी है इंडिया में, उस मतलब उस पर प्रभुता किसकी है? ब्रिटिश क्राउन की, ठीक, यानी ब्रिटिश शासक की। क्रिश्चियन मिशनरीज को अपनी एक्टिविटीज़ करने के लिए यहाँ पे अनुमति दी गई थी और एक्टिविटीज़ यहाँ पर मेनली कन्वर्जन की एक्टिविटीज़ थी। इसके बाद वेस्टर्न एजुकेशन स्प्रेड करने के लिए जो भी, जो कि ब्रिटिश टेरिटरीज थी इंडिया में, उसके लिए प्रावधान किए गए थे। लोकल गवर्नमेंट जो थी उनको यहाँ पे सबसे पहली बार अधिकार दिए गए थे पर्सन पर टैक्स लगाने के लिए और टैक्स ना देने पर उनको सज़ा देने के लिए भी। फाइनेंशियल ग्रांट यहाँ पे प्रोवाइड किए जाने थे जिससे कि इंडियन लिटरेचर और एडवांसमेंट ऑफ साइंस हो सके और इस तरीके से पहली बार ब्रिटिश गवर्नमेंट को पहली बार यहाँ पे ऐसी ज़िम्मेदारी दी गई थी, या फिर जो ब्रिटेन की जो टेरिटरीज इंडिया में थी, यहाँ पर जो भी रूलिंग गवर्नमेंट थी या फिर जो भी लोग यहाँ पर शासन कर रहे थे, उन्होंने पहली बार ऐसा स्टेप लिया कि भारतीयों को एजुकेट भी किया जाए। इसके लिए वन लाख रुपए जो है सेटअप या सेट असाइड किए गए थे भारतीयों के एजुकेशन के पर्पज़ के लिए। और ये पहली बार ये एक्सेप्ट किया गया था principle of state responsibility for education, यानी कि जो ब्रिटिश राज है उसी को जो है भारतीयों के एजुकेशन पर ध्यान देना होगा। ये आ चुका है एग्जाम में कि किस एक्ट के तहत एक लाख रुपए भारतीयों के एजुकेशन पर एक्सपेंस करने की बात कही गई थी चार्टर एक्ट 1813 में। चार्टर एक्ट 1833 को सेंट हेलेना एक्ट भी कहा जाता है, ठीक। इसमें जो कंपनी का जो पट्टा है या फिर जो उनका जो मोनोपोली है इसको दस बीस साल के लिए और बढ़ा दिया गया था। और पहली बार जो ये विनियमन आए थे इनको पहली बार लॉ नहीं एक्ट कहा गया था, ठीक है, विधि नहीं अधिनियम कहा गया था। इसमें कंपनी की मोनोपोली ट्रेड और मतलब चाइना के साथ ट्रेड और टी पर जो मोनोपोली थी कंपनी की, इसको एंड किया गया था चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस से। गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल जो थे गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बने, ये कई बार पूछा जा चुका है। और गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया को सिविल और मिलिट्री पावर्स दी गई। लॉर्ड विलियम बेंटिक जो है पहले गवर्नर जनरल बने थे भारत के। और open system of competition introduce करने का प्रयास किया गया था civil services में। ये कहा गया था इंडियंस को डिबार नहीं किया जाना चाहिए किसी भी प्लेस, ऑफिस या फिर एम्प्लॉयमेंट कंपनी के अंतर्गत पाने से, डिबार नहीं किया जाना चाहिए। हालाँकि कई सारे यहाँ पे विवाद खड़े हुए थे, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स ने इसको कई बार इसकी अवहेलना की कि भारतीयों को भी समान पद दिया जाए, ठीक है। तो सबसे पहला प्रयास यहाँ पे किया गया था, सफल प्रयास ये नहीं था भारतीयों को एडमिनिस्ट्रेशन में इंक्लूड करने का। पहला सफल प्रयास कौन सा था आगे हम देखेंगे। कंपनी की एक्टिविटीज़ जो है कॉमर्शियल बॉडीज़ के तरीके से एंड कर दी गई और प्योरली एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी जो है कंपनी को बना दिया गया। तो यहाँ पर सेंट्रलाइजेशन तेज़ी से यहाँ पे ब्रिटिश गवर्नमेंट कर रही थी, सब चीज़ें अपने हाथ में ले रही थी, कंपनी की पावर्स जो है धीरे धीरे घटाती जा, जा रही थी ब्रिटिश गवर्नमेंट। सेंट्रल लेजिस्लेचर जो है इंडिया में पहली बार इसी एक्ट से स्टार्ट होना माना जाता है और गवर्नर जो बॉम्बे और मद्रास के थे उनकी लेजिस्लेटिव पावर्स जो है छीन ली गई थी और गवर्नर जनरल की गवर्नमेंट को पहली बार गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का दर्जा दिया गया और उसकी काउंसिल को इंडिया काउंसिल कहा गया। तो हमसे अगर सिंपली पूछे कि इंडिया काउंसिल की शुरुआत जो है किस एक्ट से की गई थी, तो सेंट हेलेना एक्ट या फिर चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस से।
ब्रिटिश टेरिटरीज जो भारत में थी, उस पर गवर्नर जनरल को और उसकी एग्जीक्यूटिव काउंसिल को एक्सक्लूसिव पावर्स दिए गए थे। चौथा ऑर्डिनरी मेंबर गवर्नर जनरल की काउंसिल में जोड़ा गया था इस एक्ट के तहत, जो कि एक लीगल एक्सपर्ट होने वाला था, जो कि लॉ मेकिंग में हेल्प करेगा। लॉर्ड मैकॉले ऐसे पहले फोर्थ ऑर्डिनरी मेंबर बने थे गवर्नर जनरल की काउंसिल में, ठीक। तो अब आ जाते हैं चार्टर एक्ट अठारह पर, ये पास किया गया था इसमें। ये आखिरी चार्टर अधिनियम था। इसमें ओपन कंपटीशन यहाँ पे शुरू किया गया, जैसे पहला प्रयास अठारह में किया गया था, लेकिन ओपन कंपटीशन इंडियंस के लिए यहाँ पे शुरू किया गया था इसी एक्ट के तहत। और committee on the Indian services appoint की गई थी अठारह में। तो यहाँ से कहा गया कि ओपन कंपटीशन होगा civil services या फिर जो उस समय जो सर्विसेज होती थी लोक सेवा जो होती थी, उसमें भारतीय भी पार्टिसिपेट कर सकते थे। It separated for the first time the legislative and executive functions of governor general council. पहली बार जो है लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव फ़ंक्शन जो गवर्नर जनरल की चार सदस्यीय काउंसिल की थी, उसको सेपरेट करने का काम किया और छह न्यू मेंबर इसमें ऐड करने की बात कही, जो कि लेजिस्लेटिव काउंसलर्स के रूप में काउंसिल में काम करेंगे। पहले चार होते थे, अब छह और आ गए, ध्यान रखिएगा, संख्या बहुत आगे तक बढ़ती हुई जाएगी, ठीक है। Indian central legislature legislative council इसको कहा जाने लगा। लेजिस्लेटिव काउंसिल में छह मेंबर्स थे, अब उनको बारह कर दिया गया था, ठीक है। मतलब पहले चार से छः किया गया, मतलब सबसे पहले तीन थे, फिर एक जुड़ा, ठीक, फिर यहाँ पे छः और जुड़े तो दस हो गए, टोटल बारह किस प्रकार से हो रहे थे। एक गवर्नर जनरल खुद, एक कमांडर इन चीफ, चार मेंबर गवर्नर जनरल की काउंसिल के जो हमने पहले देखे थे पिछले एक्ट में, एक chief justice of supreme court of Calcutta, एक रेगुलर जज सुप्रीम कोर्ट ऑफ कलकत्ता का, और चार रिप्रेजेंटेटिव मेंबर जो कि कंपनी के सर्वेंट्स में से चुने जाते थे दस साल के लिए, और कुछ लोकल गवर्नमेंट के लोग जो कि बंगाल, बॉम्बे, मद्रास और नॉर्थ वेस्टर्न प्रोविंस से अपॉइंट किए जाने थे। तो आप देख रहे हैं धीरे धीरे जो है दायरा बढ़ाया जा रहा है। पहले तीन चार लोग ही पूरा एडमिनिस्ट्रेशन संभाल रहे थे, अब यहाँ पे रिप्रेजेंटेशन बढ़ाया जा रहा है। पहली बार एक लोकल रिप्रेजेंटेशन की बात कही गई थी इंडियन सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में, जो छह मेंबर लेजिस्लेटिव मेंबर जो थे गवर्नर जनरल की काउंसिल में, चार अपॉइंट कहाँ से किए जाने थे? लोकल प्रोविंशियल गवर्नमेंट में से, मद्रास, बॉम्बे, बंगाल और आगरा में से। जो लॉ मेंबर था, जो ऑर्डिनरी मेंबर था, उसको फुल टाइम मेंबर बना दिया गया था और उसको वोट का अधिकार भी दे दिया गया था। इसमें कहा गया था कि सेपरेट गवर्नर अब होगा बंगाल प्रेसिडेंसी का, मतलब बंगाल के गवर्नर को गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बना दिया गया था, लेकिन अब इसमें कहा गया कि गवर्नर ऑफ बंगाल अलग होगा और गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया अलग होगा। इसके बाद ना number of board of directors was reduced to 24 to 18, out of which six people were nominated from British crown. Board of directors की संख्या यहाँ पे घटाई गई थी, 24 से 18 कर दी गई थी, और इसमें छह पीपल जो है ये ब्रिटिश क्राउन खुद वहाँ से ब्रिटेन से नॉमिनेट करने वाला था। अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट अठारह सौ अट्ठावन की बात कर लेते हैं। सिपाही विद्रोह जो कि ब्रिटिश एम्पायर कहता रहा है हमारे स्वतंत्रता के पहले विद्रोह को, तो उसके बाद ये एक्ट आया था। इसमें कई सारे रिस्ट्रिक्शंस आपको देखने को मिलेंगे। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स को ख़त्म किया गया था, जो कि एक, एक फीचर या फिर एक इंपॉर्टेंट रीज़न माना गया था अपराइजिंग का। बेंजामिन डिजराइली जो कि पीएम थे उस समय, उन्होंने अपोज किया था क्राउन को कि इस तरीके का मतलब ये एक्ट नहीं लाया जाए, लेकिन हाउस ऑफ कॉमन्स में ईजिली ये बिल पास हो गया था। तो इसको कहा जाता है act of better governance in India. तो कुल मिलाकर ब्रिटेन ने प्रयास किया था कि वो ब्रिटिश टेरिटरी जो भारत की थी उसको और बेटर तरीके से गवर्न करेंगे। गवर्नर जनरल यहाँ से वाइसरॉय बन जाता है। अभी बाद के टेक्स्ट में हम गवर्नर जनरल जब भी लिखेंगे तो उसको वाइसरॉय ही आप समझिएगा, ठीक। उसके बाद वाइसरॉय जो था ये ब्रिटिश क्राउन का डायरेक्ट रिप्रेजेंटेटिव बन गया था इस एक्ट के बाद। पहले वाइसरॉय कौन थे? लॉर्ड कैनिंग थे। नया ऑफिस यहाँ पे secretary of state for India का यहाँ पे शुरू किया गया था और कंप्लीट अथॉरिटी और कंट्रोल उसको इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन पर दिया गया था। सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो था वो ब्रिटिश कैबिनेट का ही एक मेंबर होने वाला था। First secretary of state for India कौन बने थे? लॉर्ड स्टैनली बने थे, ध्यान रखिएगा, ये ज़्यादातर बुक्स में नहीं दिया है। उसके बाद सिस्टम ऑफ डबल गवर्नेंस ये इंट्रोड्यूस किया गया था पिट्स इंडिया एक्ट के तहत। मतलब ये जो पिट्स इंडिया एक्ट ने जो डुअल गवर्नमेंट का सिस्टम लाया था उसको अबॉलिश किया गया था इसी अठारह सौ अट्ठावन के एक्ट से, ध्यान रखिएगा। पिट्स इंडिया एक्ट कब आया था ये आप कमेंट करके बताएं। कंपनी के जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स की पावर थी वो किसको दे दी गई थी? Secretary of state for India को, और पंद्रह मेंबर की काउंसिल बना दी गई थी जो secretary of state of India को भारत में असिस्ट करेगी। Secretary of state in council जो है एक कॉरपोरेट बॉडी बन गई जो मतलब इंडिया और इंग्लैंड में जिस, जो जिस पर मुकदमा लगा सकती थी और उस पर भी मुकदमा लगाया जा सकता था। इंडियन civil services यहाँ पे इंस्टीट्यूट की गई थी कंपनी के एडमिनिस्ट्रेशन, मतलब ये भारत में ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन को रन करने के लिए। और ये कहा गया था कि जितने भी इंडियन प्रिंसेस और चीफ्स हैं जो कि बहुत ज़्यादा थे संख्या में, उनका इंडिपेंडेंट स्टेटस होगा और ब्रिटिश अगर सुजरेनिटी यानी कि ब्रिटिश प्रभुत्व को अगर वो स्वीकार करेंगे तो उनको इंटरनली इंडिपेंडेंट रहने दिया जाएगा। अठारह सौ अट्ठावन के एक्ट में कहा गया कि एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी जो थी उसको बूस्ट करने का प्रयास किया जा रहा है इंडियन गवर्नमेंट में, जो कि कंट्रोल और सुपरवाइज की जाएगी किसके? इंग्लैंड के द्वारा, इंग्लैंड के यानी ब्रिटिश कैबिनेट के द्वारा। तो हम लोग कह सकते हैं कि कोई सब्सटेंशियल वे नहीं था एक तरीके से गवर्नेंस इंप्रूव करने का, गवर्नमेंट इंप्रूव की गई थी, यानी कि गवर्नमेंट का कंट्रोल जो कि ब्रिटेन के रिमोट कंट्रोल से चलने वाला था उसको यहाँ पे मजबूत किया गया था। गवर्नेंस यहाँ पे कोई भारत में मजबूत करने का प्रयास नहीं किया गया था। अब यहाँ पे है इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ इकसठ, गवर्नर जनरल या फिर वाइसरॉय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल में फिफ्थ मेंबर यहाँ पे ऐड किया गया था। फिर बाद में छठा मेंबर ऐड किया जाता है यहाँ पर अठारह सौ चौहत्तर में। It made a beginning of representative institutions by associating Indians in law making process. पहली बार ऐसा प्रयास किया गया था कि इंडियन इंडियंस को लॉ मेकिंग प्रोसेस में ऐड किया जाए, उनका यहाँ पे स्थान बनाया जाए। इसमें कहा गया कि वॉइसरॉय को कुछ इंडियंस को नॉन ऑफिशियल मेंबर्स के रूप में अपनी काउंसिल में, वॉइसरॉय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल में इंट्रोड्यूस किया जाना चाहिए। और कोई स्टैट्यूटरी प्रोविजन इसमें नहीं किया गया था, कोई विधिक प्रावधान नहीं था, खाली एक रिकमेंडेशन था। गवर्नर जनरल या फिर वाइसराय की काउंसिल जो थी उसको लेजिस्लेटिव पर्पस के लिए बढ़ाया जा सकता था और इस तरीके से अब आगे बढ़ाया गया था। छः से बारह जो है एडिशनल मेंबर्स जो कि गवर्नर जनरल या वाइसराय खुद नॉमिनेट करेंगे वो इसमें शामिल किए जाएंगे, ये बात कही गई, और दो साल के लिए सिर्फ अपॉइंट किए जाएंगे। ये नॉन ऑफिशियल मेंबर्स होंगे, ये ब्रिटिश कह सकते हैं ब्रिटिश मूल के भी हो सकते हैं, भारत मूल के भी हो सकते हैं, ये कहा गया। और कहा गया कि जो भी मेंबर शामिल होंगे सिर्फ लेजिस्लेटिव पर्पस के लिए शामिल किए जाएंगे, ये नहीं कि मतलब कुछ भी वो बोलने लगेंगे, खाली लॉ मेकिंग प्रोसेस के लिए इंडियंस को शामिल किया जा सकता है। लॉर्ड कैनिंग ने पहली बार तीन इंडियंस को जो रिकमेंड किया था अपनी काउंसिल में अठारह सौ बासठ में, कौन से थे? राजा ऑफ बनारस, महाराजा ऑफ पटियाला और सर दिनकर राव। इनका नाम ध्यान रखिएगा, ये पूछा जा सकता है।
लेजिस्लेटिव पावर्स जो थी गवर्नर इन काउंसिल की और प्रेसिडेंसीज ऑफ बॉम्बे की, जिनको हटा लिया गया था चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस से, अब रिस्टोर कर दिया गया था। यानी कि प्रेसिडेंसीज जो थी अपना जो लेजिस्लेटिव पावर्स थी वो खुद ही अब इंजॉय कर सकती थी। अब वो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया या फिर हम कह सकते हैं वॉइसरॉय के अधीन नहीं थे। अब सेंट्रलाइजिंग टेंडेंसी को अब रिवर्स करने का प्रयास किया जा रहा था। सत्रह सौ तिहत्तर से जो सेंट्रलाइजेशन की बयार आई थी, अब उसको रिवर्स करने का प्रयास किया जा रहा था काउंसिल एक्ट से कि डिसेंट्रलाइजेशन की तरफ पहला कदम हम किसको मान सकते हैं, काउंसिल एक्ट अठारह सौ इकसठ को ध्यान रखिएगा। The policy of legislative devolution resulted in grant of almost all internal autonomy of the provinces in 1937। तो इस तरीके से जो धीरे धीरे ये सब चीज़ें चली थी, पूरी तरीके से प्रोविंशियल ऑटोनॉमी देने की जो बात कही गई थी उन्नीस सौ सैंतीस में, वो इसी से शुरू शुरू हुई थी। ठीक, इसमें कहा गया कि नए लेजिस्लेटिव काउंसिल्स बनाए जा सकते हैं बंगाल, नॉर्थ वेस्ट प्रोविंस में और पंजाब में, जो कि बाद में स्टैब्लिश भी किए गए थे अठारह सौ बासठ में, अठारह सौ छियासी में, अठारह सौ सत्तानवे में। वॉइसरॉय को यहाँ पर पावर दिया गया कि वो अच्छे तरीके से अपना जो है काम का संचालन कर सके। इस वजह से पोर्टफोलियो सिस्टम इंट्रोड्यूस किया गया लॉर्ड कैनिंग के द्वारा अठारह सौ उनसठ में। इस तरीके से गवर्नमेंट मतलब जो वाइसरॉय की काउंसिल के जो मेंबर्स थे उनको एक एक डिपार्टमेंट दिए गए, जैसे इस समय मंत्रालय होते हैं। हालांकि कोई भी बिल अगर पब्लिक रेवेन्यू और डेट, मिलिट्री, रिलीजन या फॉरेन अफेयर्स का था, वो गवर्नर जनरल के एसेंट के बिना पास नहीं हो सकता था। वाइसरॉय और गवर्नर जनरल जो है ऑर्डिनेंस इशू कर सकते थे, जिससे जैसे इस समय प्रेसिडेंट करते हैं, ठीक है, इमरजेंसी के दौरान। जो secretary of state for India and Britain जो था, वो किसी भी एक्ट को पास, मतलब जो गवर्नर जनरल के द्वारा कोई भी एक्ट अगर पारित किया गया था, उसको किसी भी समय डिसॉल्व करने का अधिकार रखता था। इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ बानवे अब आ जाती। गवर्नर जनरल की काउंसिल जो थी, अब उसमें नाइन एक्स ऑफिशियो मेंबर्स होने थे, पदेन सदस्य यहाँ पे होने थे। गवर्नर जनरल खुद, छह मेंबर एग्जीक्यूटिव काउंसिल के, कमांडर इन चीफ और head of the province in the council. तो नाइन एक्स ऑफिशियो मेंबर हो गए, छह एडिशनल मेंबर्स हो गए और टेन नॉन ऑफिशियल मेंबर यहाँ पे होने थे कुल मिला के। तो अठारह सौ बानवे में सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल के 24 सदस्य हो गए थे, पांच इनमें से इंडियन थे। सारे प्रोविंसेस में बॉम्बे को छोड़ करके ऑफिशियल मेजोरिटी यहाँ पे रिक्वायर थी किसी भी स्टैचूट को मेंटेन करने के लिए। मतलब बॉम्बे को अगर हम छोड़ दे तो सभी में जो है एक ऑफिशियल मेजोरिटी मेंटेन करनी थी, हालांकि ऐसा कोई विधिक प्रावधान नहीं था। सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल जो थी उसमें छः दस से सोलह एडिशनल मेंबर्स होने थे और प्रोविंस में संख्या वेरी करती थी, जैसे बॉम्बे में आठ हो, हो सकते थे, मद्रास में बीस, बंगाल में बीस, जनसंख्या के हिसाब से, जहाँ जिस प्रोविंस में जैसी जनसंख्या थी। काउंसिल ऑफ अठारह काउंसिल ऑफ इंडिया एक्ट अठारह सौ बानवे से क्या हुआ था कि नंबर ऑफ मेंबर्स बढ़ाए गए थे, नॉन ऑफिशियल मेंबर दोनों ही जगह बढ़ाए गए थे, सेंट्रल और प्रोविंशियल दोनों ही लेजिस्लेटिव काउंसिल्स में। न सिर्फ लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर्स की संख्या बढ़ाई गई थी, इनके फंक्शंस भी अब बढ़ा दिए गए थे।
नॉन ऑफिशियल मेंबर्स जिनकी हम बात कर रहे हैं वो कहाँ से नॉमिनेट किए जाने थे, इसमें लिखा हुआ है सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में वाइसरॉय की रिकमेंडेशन पर, प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में बंगाल चैम्बर ऑफ कॉमर्स में से हो सकते थे, प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल्स में मतलब प्रेसिडेंसी के गवर्नर की रिकमेंडेशन पर district board, municipalities, universities, trade union से ज़मींदारों में से और चैम्बर्स में से अपॉइंट किए जा सकते थे। अब लेजिस्लेटिव काउंसिल मात्र एक छलावा न रह करके इनको पावर दिए गए थे। उन्होंने कहा गया था कि वो नए लॉ बना सकते थे, पुराने लॉज को ख़त्म कर सकते थे गवर्नर जनरल की परमिशन लेकर के। रिप्रेजेंटेशन का यहाँ पे एक तरीके से शुरुआत हुई थी काउंसिल ऑफ एक्ट अट्ठारह सौ बानवे में से। हालांकि इलेक्शन वर्ड को यहाँ पे कभी भी मेंशन नहीं किया गया। इलेक्टोरल सिस्टम हालांकि यहाँ से शुरू किया गया था, हम लोग कह सकते हैं, क्योंकि इलेक्शन नहीं हो रहे थे लेकिन इनडायरेक्ट इलेक्शन यहाँ पर देखने को मिल रहा था। इसके बाद इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 में अगर हम देखें तो इसको मिंटो मॉर्ली रिफॉर्म्स कहा जाता है। लॉर्ड मॉर्ली जो थे secretary of state for India थे और फोर्थ अर्ल ऑफ मिंटो उस समय वाइसरॉय थे, तो इसको मिंटो मॉर्ली रिफॉर्म्स के नाम से जाना जाता है। ठीक, इससे पहले मुस्लिम डेपुटेशन यहाँ पे हुआ था शिमला में, शिमला डेपुटेशन इसको बोलते हैं, आगा खान के अध्यक्षता में। सेपरेट इलेक्टोरेट का डिमांड करने मुस्लिम्स के लिए रिप्रेजेंटेशन को बढ़ाने के लिए यहाँ पे डिमांड रखी गई थी अक्टूबर 1906 में। ठीक, तो इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 से क्या हुआ था, लेजिस्लेटिव काउंसिल का साइज और भी बढ़ाया गया था सेंट्रल लेवल पर और प्रोविंशियल लेवल पर दोनों। सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में अब 16 से 60 यहाँ पे एक्स ऑफिशियो मेंबर्स हो सकते थे। The number of members in the provincial legislative council was not uniform, मतलब अब 16 से 60 सेंट्रल में कर दिया गया, लेकिन यहाँ पर अलग-अलग जो प्रेसिडेंसीज थी इसमें ये, ये रिप्रेजेंटेशन के हिसाब से कर दिया गया, जैसे जिसकी जनसंख्या। Members of legislative council both in centre and provinces were to be in four category. अब चार, चार कैटेगरी में बांट दिया गया था। कुछ एक्स ऑफिशियो मेंबर्स यानी पदेन सदस्य, गवर्नर जनरल और उसके एग्जीक्यूटिव काउंसिल के मेंबर, ये एक्स ऑफिशियो हो गए। नॉमिनेटेड मेंबर्स जिनको गवर्नर जनरल और गवर्नमेंट ऑफिशियल्स में नॉमिनेट करने वाले थे। Nominated non officials nominated by governor but were not government officials, मतलब गवर्नर उनको नॉमिनेट करेगा लेकिन वो ब्रिटिश ऑफिशियल नहीं होंगे। फिर कुछ इलेक्टेड मेंबर अभी इलेक्ट किए गए थे इंडियन पीपल में से इनडायरेक्ट इलेक्शन के माध्यम से, लोकल बॉडीज में से, चैम्बर ऑफ कॉमर्स में से, जमींदार एसोसिएशन जमींदारों में से, यूनिवर्सिटीज़ में से और ट्रेडर कम्युनिटी और मुस्लिम्स में से। लोकल बॉडी जो है इलेक्टोरल कॉलेज यहाँ पे अपना क्रिएट कर लेती थी और इनको जो है चुन लेती थी। It retained official majority in the Legislative Council but allowed the provincial Legislative Council to have a non-official majority. The non-elected majority was there in provincial council since, uh, some of the non-official members were nominated. Legislative के काउंसिल के लेजिस्लेटिव काउंसिल्स के जो फंक्शन है वो दोनों ही लेवल पर, सेंट्रल लेवल पर भी और प्रोविंशियल लेवल दोनों पर ही बढ़ाए गए थे। सप्लीमेंट्री क्वेश्चन सब पूछे जा सकते थे, रिजोल्यूशन यहाँ पे मूव किए जा सकते थे बजट पर, और फॉरेन पॉलिसी पर हालांकि कोई डिस्कशन नहीं हो सकता था और प्रिंसली स्टेट्स पर कोई डिस्कशन अलाउड नहीं था। uh, पहली बार यहाँ पे प्रावधान किया गया था कि जो वॉइसरॉय और गवर्नर्स की एग्जीक्यूटिव काउंसिल होगी उसमें इंडियंस को भी शामिल किया जाएगा, जो कि अभी तक नहीं किया जा रहा था कभी भी। सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा जो थे ये फर्स्ट मेंबर थे, फर्स्ट इंडियन मेंबर थे जिन्होंने वाइसरॉय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल को ज्वाइन किया था और ये लॉ मेंबर के तौर पे अपॉइंट किए गए थे। ठीक, इसके बाद कम्युनल रिप्रेजेंटेशन का सिस्टम इसी से आता है और इसी एक्ट को, मिंटो मॉर्ले रिफॉर्म्स को, एक्ट 1909 को कहा जाता है कि इसने विभाजन की नींव डाल दी थी भारत में, सेपरेट इलेक्टोरेट दे दिया और इस तरीके से मुस्लिम्स चाहते थे हर बार हर समय कि उन्हें सेपरेट रिप्रेजेंटेशन दिया जाए और ये सेपरेट रिप्रेजेंटेशन की बात ही अंत में पाकिस्तान रेजोल्यूशन के रूप में कल्मिनेट हुई थी आगे जा करके। तो एक तरीके से कम्युनलिज्म को लीगलाइज्ड करने का काम किया था इस रिफॉर्म ने, इस एक्ट ने। एक्ट 1909 में ये भी कहा गया कि सेपरेट रिप्रेजेंटेशन यहाँ पे जो प्रेसिडेंसी कॉर्पोरेशन है, चैम्बर ऑफ कॉमर्स है, यूनिवर्सिटीज़ हैं, ज़मींदार हैं, उनको भी दिया जाए। अब उत्तर प्रदेश स्टैटिक जी की बात कर लेंगे। सबसे पहले बात करेंगे वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के बारे में। वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट की वेबसाइट पर ये पूरा चार्ट दिया हुआ है, हमने इसको इस तरीके से ले लिया है। आगरा में लेदर प्रोडक्ट्स हैं, कानपुर में भी लेदर प्रोडक्ट्स हैं, तो एक ही प्रोडक्ट दो जगह आ सकता है, ये ऐसा कोई इसमें अपवाद नहीं रहेगा। जैसे कि जौनपुर में क्या है, ऊनी कालीन दरी। अमरोहा में क्या है, वाद्य यंत्र ढोलक। झांसी में सॉफ्ट वॉइस, उसके बाद अलीगढ़ के ताले और हार्डवेयर फेमस है। कौशाम्बी में खाद्य प्रसंस्करण और बेसिकली केला। औरैया में दुग्ध प्रसंस्करण और बेसिकली देसी घी उसमें से। और कन्नौज के लिए इत्र तो है ही। आजमगढ़ के लिए ब्लैक पॉटरी है और कुशीनगर के लिए केला फाइबर उत्पाद है। अंबेडकर नगर के लिए वस्त्र उत्पाद है। कानपुर देहात के लिए एल्यूमिनियम के बर्तन है। अमेठी के लिए मूंज उत्पाद है। कानपुर नगर के लिए चमड़ा उत्पाद है। और अयोध्या के लिए गुड़ है। कासगंज के लिए जरी जरदोजी है। बदायूं के लिए भी जरी जरी जरदोजी है। लखीमपुर खीरी के लिए जनजातीय शिल्प, बागपत के लिए होम फिनिशिंग, होम फर्निशिंग और ललितपुर के लिए जरी सिल्क साड़ी। इसके बाद बहराइच के लिए गेहूं डंठल के उत्पाद, फिर लखनऊ के लिए चिकनकारी और जरी जरदोजी है। बरेली के लिए भी जरी जरदोजी है। महाराजगंज में furniture one district one product है। बिंदी टिकुली जो है ये बलिया के लिए है। मेरठ में जो है खेल का सामान, बस्ती में काष्ठ केला, काष्ठ कला सॉरी वुड क्राफ्ट, महोबा के लिए गौरा पत्थर, बलरामपुर के लिए खाद्य प्रसंस्करण दाल और मिर्ज़ापुर के लिए कालीन है। भदोही के लिए दरी है। तो इसमें ध्यान रखिएगा, मिर्ज़ापुर कालीन के लिए और भदोही दरी के लिए। मैनपुरी है तारकशी कला और मुरादाबाद धातु शिल्प, बांदा है शजर पत्थर शिल्प, बिजनौर काष्ठ कला, मथुरा सैनिटरी फिटिंग, बाराबंकी वस्त्र उत्पाद, मुजफ्फरनगर गुड़, बुलंदशहर सिरामिक उत्पाद, मऊ वस्त्र उत्पाद, चंदौली जरी जरदोजी, पीलीभीत बांसुरी, चित्रकूट लकड़ी के खिलौने, प्रयागराज मूंज मूंज प्रोडक्ट्स, प्रतापगढ़ खाद्य प्रसंस्करण में आंवला के लिए, देवरिया सजावट का सामान, इटावा वस्त्र उद्योग, रायबरेली काष्ठ कला, एटा घुंघरू घंटी और पीतल उत्पाद, रामपुर पैचवर्क के लिए एप्लिक वर्क, और जरी पैच वर्क, संत कबीर नगर ब्रासवेयर, फरुखाबाद वस्त्र छपाई, फतेहपुर बेडशीट और आयरन फैब्रिकेशन वर्क्स, शाहजहाँपुर जर, जरी जरदोजी। अब जैसे जरी जरदोजी वाले हैं वो एक जगह आप लिख लीजिएगा तो ये आसान हो गया याद करने में। कांच के उत्पाद फिरोजाबाद, चूड़ियाँ खासा फ़ेमस हैं इसके लिए, शामली में लौह कला, गौतम बुद्ध नगर में रेडीमेड गारमेंट्स, सहारनपुर में लकड़ी पर नक्काशी, जूट वॉल हैंगिंग गाजीपुर के लिए, श्रावस्ती में जनजातीय शिल्प, संभल में हॉर्न बोन या फिर हस्तशिल्प, सिद्धार्थनगर काला नमक चावल और गोंडा के लिए खाद्य प्रसंस्करण दाल, गाजियाबाद के लिए अभियांत्रिकी सामग्री, टेराकोटा गोरखपुर, सीतापुर कारपेट दरी और सोनभद्र कालीन, होम फर्निशिंग हापुड़, हरदोई हैंडलूम, सुल्तानपुर मूंज प्रोडक्ट्स, उन्नाव जरी जरदोजी, वाराणसी बनारसी रेशम साड़ी, हमीरपुर जूते और हस्त निर्मित कागज़ कला जालौन और हाथरस के लिए हींग। जनरल हिंदी में आ जाएंगे, अभी विलोमार्थक हमारे चल रहे हैं। इसमें जन्म का मृत्यु हो जाएगा या मरण भी हो सकता है, जल का थल हो जाएगा। और अब जैसे थल है, मान लीजिए कि थल ना दिया हो तो इसके पर्यायवाची अगर दिए हो, भू दिया हो, भूमि दिया हो, तो इस तरीके से भी ये सही हो जाएगा। जवानी का बुढ़ापा हो जाएगा, जानकार का हो जाएगा अनजान, जानदार का बेजान, जालिम का रहमदिल, जीर्ण का अजीर्ण, जुड़ा का बिछड़ा या अलहदा, ज्ञात का अज्ञात, ज्ञेय का अज्ञेय, ज्वार का भाटा, जय का पराजय, जल्द का देर, जागना का सोना, जागरण का सुषुप्ति या निद्रा, जाना पहचाना अजनबी, जितेंद्रिय का अजितेंद्रिय, जीवन का मरण, जेय का अजेय, ज्ञान का अज्ञान या फिर भ्रम, ज्येष्ठ का कनिष्ठ और, और ठंडा का गर्म, जरूरी का गैर जरूरी, जल्दी जल्दी का धीरे धीरे, जाति का विजातीय और जाति का विजाति, जारज का औरस, जीत का हार, जीवित का मृत, जोरदार का हल्का, ज्ञानी का मूढ़ या अज्ञानी, ज्योति का तम, ज्योति मतलब प्रकाश और तम मतलब अंधेरा, ठोस का हो जाएगा पोला, खोखला या तरल, तंदुरुस्त का हो जाएगा कमजोर, तकलीफ का हो जाएगा आराम, तद्वत का हो जाएगा अतद्वत, तप्त का शीतल, तम का प्रकाश और तर का शुष्क, तरल का ठोस, तरुण का वृद्ध, यहाँ पे वृद्ध जो है इस तरीके से ज़्यादा यहाँ पे लिखा दिखाया जाता है। तर्क का वितर्क, तर्कपूर्ण का कुतर्कपूर्ण, जैसे तर्क का वितर्क लिखा है यहाँ पे कुतर्क भी हो सकता है, ठीक, अगर जो भी दिया ऑप्शन में एक। इसके बाद ताप का शीत हो जाएगा, तिक्त का मधुर हो जाएगा, तामसिक का सात्विक, तालीम याफ्ता का जाहिल, और तुकांत का अतुकांत, तुक्ष का महान, तिमिर का प्रकाश, तिमिर भी मतलब अंधेरा होता है, तीव्र का मंद, तुल्य का अतुल्य, तृप्ति का अतृप्ति, तेज का हल्का, त्याज्य का अत्याज्य और त्रुटिपूर्ण का त्रुटिहीन और थोक का फुटकर। थोड़ा का हो जाएगा बहुत, दंड का पुरस्कार, दक्ष का अदक्ष हो जाएगा, दक्षता का अदक्षता, दक्षिण का वाम उत्तर, दब्बू का हो जाएगा दबंग, दमनीय का अदमनीय, या अदम्य भी हो जाएगा यहाँ पे, जो भी एक ऑप्शन में दिया हो। उसके बाद दलित का अदलित, दागी का बेदाग, दरिद्र का धनाढ़, दाह का अध्याय, अदाह्य, दाह मतलब जिसको जलाया जा सके और अदाह्य मतलब जिसको जलाया ना जा सके, इनकम्बस्टिबल और कंबस्टिबल जिसको इंग्लिश में बोलते हैं। दिनांकित का अदिनांकित, दिलेर का कायर, दिवा का रात्रि, दीर्घकाय का कृशकाय, दीर्घायु का अल्पायु, दुआ का बदुआ, दुख का सुख, दुराचार का सदाचार, दुराचारी का सदाचारी, दुरुस्त का गलत, दुर्गति का सुगति और दुर्जन का सज्जन, दुर्बल का सबल, दुर्लभ का सुलभ, दुष्कर का सुकर, दुष्ट का सज्जन, दूरदर्शी का दूरदर्शी, दुष्परिणाम का सुपरिणाम, दूर का निकट या पास और दूरदर्शिता का अदूरदर्शिता, दूषित का स्वच्छ या दूषित, दृढ़ का अदृढ़, देखा का अनदेखा, देनदार का लेनदार, देह का देह और देव का दानव, देश का विदेश और देशभक्त का देशद्रोही। इसके बाद देही का हो जाएगा अदेह या विदेह, दोष का गुण, द्रुत का मंथर, द्वेष का सद्भावना, द्वेषी का द्वेषी, द्वैत का अद्वैत, धनी का निर्धन, धर्म का अधर्म, धर्मी का अधर्मी, धार्मिक का धार्मिक, धीर का अधीर, धीरज का उतावली, धीर अधीरता का धीरता का अधीरता, धूप का छां, धृष्ट का विनम्र, धैर्य का अधैर्य, ध्वंस का निर्माण, नगद का उधार, नकारात्मक का सकारात्मक, नगर का ग्राम और नफा का नुकसान, नम्य का अनम्य, नया पुराना, नर्क स्वर्ग, नराधम का नरपुंगव, नर्म का सख्त कड़ा कठोर, नवीन का प्राचीन, नवीनता का प्राचीनता, नश्वर का अनश्वर या शाश्वत, नसीबवर का बदनसीब, नागरिक का ग्रामीण, नामवर का बदनाम, नामी का बदनाम, निंदनीय का अनिंदनीय प्रशंसनीय हो जाएगा, निंदा का प्रशंसा या स्तुति, निंद का श्लाघ्य। इसके बाद निकट का हो जाएगा दूर, निडर का डरपोक, नित्य का अनित्य, निपुण का अनिपुण, निमंत्रित का अनिमंत्रित और नियंत्रित का अनियंत्रित, नियमित का अनियमित, नियामक का अनियामक और नियत का अनियत। निरक्षर का हो जाएगा साक्षर, निरर्थक का सार्थक और निराकार का साकार, निराधार का साधार, निरामिष का सामिष, निराशा का आशावान, निरुद्ध का हो जाएगा अनिरुद्ध, निर्गुण का सद्गुण सगुण और निर्जीव का सजीव, निर्णय का अनिर्णय, निर्धनता का धनाढ़ता, निर्णीत का अनिर्णीत और निर्दोष का सदोष, निर्धारित का अनिर्धारित और निर्बल का सबल। करंट अफेयर में भारत के तिहत्तरवें चेस ग्रैंड मास्टर बने थे Bharat Subramaniam. First T twenty deep cricket championship ये जो है होने वाली थी जनवरी 10 से 20 तारीख को होगी 2023 में केरल में, तिरुवनंतपुरम में। World rapid chess championship Uzbekistan के नॉर्डिक अबुर अब अब्दुस सत्तारोव को हराया था, अब्दुस सत्तारोव ने हराया था रशिया के इयान नेपो नेपोम्यांशी को हराया था, ठीक है, मतलब ये ये जीते थे अब्दुल सत्तारोव, ये ध्यान रखिएगा। योनेक्स सनराइज ओपन में अगर हम देखें, मेन सिंगल विनर थे लक्ष्य सेन और विमेन सिंगल विनर थी बुसानन ओंग बाम रंगफांग थाईलैंड से।
इंडिया स्किल्स कंपटीशन ये हुआ था तालकटोरा इंडोर स्टेडियम न्यू दिल्ली में। ओडिशा ने सर्वाधिक मेडल इसमें जीते थे। ये RO mains पेपर में पूछा भी गया था जो अप्रैल में हुआ था। महाराष्ट्र को सेकंड नंबर पर मेडल और केरल को थर्ड नंबर पर। अंडर 19 एशिया कप 2021 इंडिया ने जीता था। ये श्रीलंका को फाइनल में हराया था नौ विकेट से। अब बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन बीडब्ल्यूएफ में तस्नीम मीर जो है फ़र्स्ट इंडियन बनी थी, जिन्होंने वर्ल्ड नंबर वन का title under 19 girls single category में जीता था बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन में। ये यूपीपीएससी पेपर जो जून में हुआ था उसमें पूछा गया था। पीवी सिंधु ने विमेन सिंगल टाइटल जीता था सैयद मोदी इंटरनेशनल टूर्नामेंट जो कि लखनऊ में हुआ था। मालविका बंसोड़ को इन्होंने हराया था फाइनल में। विराट कोहली ने अपनी कप्तानी छोड़ दी थी टेस्ट से भी, वनडे से भी, टी ट्वेंटी से भी, आपको बताया। इंडिया की पहली पैरा बैडमिंटन अकेडमी कहाँ पर सेटअप की गई है? उत्तर प्रदेश, लखनऊ में। 2022 Adelaide international one tennis tournament, इसमें French tennis player Gael Monfils ने रशिया के कैरन खाक्शनोव को हरा करके मेन सिंगल का इवेंट इसमें जीता था। और विमेन सिंगल में एशले बार्टी ने एलिना रिबाकिना को हराया था, जो कि कजाकिस्तान की है। National women's ice hockey championship, ये विमेंस टीम जो लद्दाख की थी इसने जीती थी। हिमाचल प्रदेश में इवेंट हुआ था। मेलबर्न समर सेट वन 2022 इसमें men single winner Rafael Nadal थे। इन्होंने फाइनल में मैक्स मैक्सिम क्रेसी को हराया था, जो कि यूएस से हैं। सिमोना हेलेप ये रोमानिया से जो है, इन्होंने विमेंस सिंगल कैटेगरी जीता था मेलबर्न समर सेट वन का, और वेरोनिका कुडरमेटोवा को हराया था, जो कि रशिया से हैं। AFC women's football Asian cup 2022, ये इंडिया ने AFC women's football Asia cup 2022 ये 20 जनवरी 2022 में मुंबई, नवी मुंबई और पुणे में होस्ट किया था। नेशनल एयर स्पोर्ट्स पॉलिसी का ड्राफ्ट रिलीज़ किया गया था मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के द्वारा। इसमें कहा गया था कि विजन है इस पॉलिसी का इंडिया को एक टॉप एयर स्पोर्ट्स नेशन बनाना है 2030 तक। Air sports federation of India ये स्टैब्लिश किया जाएगा एपेक्स गवर्निंग बॉडी के रूप में, जिसमें एयर स्पोर्ट्स को रेगुलेट किया जाएगा। First multi dimensional adventure sports campaign ये 7 जनवरी 2022 से न्यू न्यू दिल्ली में शुरू हुआ था। लखनऊ आईपीएल टीम का नेम बदल दिया गया है, जो कि संजीव गोयनका के द्वारा मतलब ये होस्ट की जा रही थी। लखनऊ सुपर जायंट्स इसको नाम दिया गया था, इन्होंने आईपीएल भी खेला है, आगे के करंट अफेयर में आप देखेंगे। टाटा ग्रुप ने चाइनीज़ मोबाइल मेकर वीवो को रिप्लेस किया था, टाटा आईपीएल के रूप में हुआ था, वीवो आईपीएल इस साल नहीं हुआ था। और 2022-2023 के सीजन में ये टाटा आईपीएल कहलाएगा। सिडनी टेनिस क्लासिक में असलान करास्तेव ने एंडी मरे को हराया था और विमेंस मेंस सिंगल का टाइटल जीता था इसमें। विमेंस सिंगल का टाइटल पाउला बेडोसा ने जीता था, जो कि स्पेन से हैं, स्पेन से, और बारबारा क्रिस्कोवा को हराया था, जो कि चेक रिपब्लिक से हैं। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा एक कमेटी बनाई गई थी, इंदु मल्होत्रा इसको चेयर करने वाली थी, जो कि एडमिनिस्टर करेगी वो मामला जिसमें पंजाब में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की सिक्योरिटी में लैप्स करने का प्रयास किया गया था। सऊदी अरब ने एक एयर स्ट्राइक यहाँ पे कंडक्ट की थी सादा रीजन में, यमन में। कला उत्सव यहाँ पे मनाया गया था डिजिटल प्लेटफॉर्म के थ्रू 1 से 12 जनवरी के बीच। नेशनल आर्ट्स फेस्टिवल ये शुरू किया गया था 2015 में national council of educational research और ट्रेनिंग के द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा। लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन इंडिया ने एक डिजी जोन कैंपस यहाँ पे बनाया था 29 दिसंबर 2021 को। एक नया प्लेनेट खोजा गया था टी ओ आई इक्कीस एट्टी बी, ये जुपिटर से तीन टाइम्स बिगर बताया जा रहा था।
श्री जितेंद्र सिंह ने डॉपलर वेदर रडार यहाँ पे नेशन को डेडिकेट किए। ऑपरेशनल एनालिसिस के लिए एक सौ सैंतालीसवें फाउंडेशन डे पर इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट का जो फाउंडेशन डे था एक सौ सैंतालीसवां इस पर। ये चार नेशनल डॉपलर वेदर रडार जो है लेह में, मुंबई में, दिल्ली और चेन्नई में बेटर रिसर्च और ऑपरेशनल एनालिसिस के काम आएंगे। बाकी आप यहाँ पर रीड कर सकते हैं, ऑस्ट्रेलिया ने एक ऑनलाइन सेफ्टी बिल वहाँ पे इम्प्लीमेंट किया था जो कि जुलाई 2021 में पास किया गया था। इंडिया और डेनमार्क ने एक मीटिंग यहाँ पे की थी और ये green fuel hydrogen, green hydrogen पर रिसर्च और डेवलपमेंट के लिए समझौता हुआ था इंडिया और डेनमार्क के बीच। Prajakta Koli India first UNDP youth climate champion बनी थी, ये पूछा भी गया था अभी हाल में एग्जाम में। इंडिया गेट में जॉर्ज की मूर्ति की जगह सुभाष चंद्र बोस की मूर्ति लगाई गई थी। हरियाणा और हिमाचल प्रदेश की गवर्नमेंट ने पैक्ट साइन किया था आदि बद्री डैम जो यमुनानगर डिस्ट्रिक्ट में बनाया जाएगा हरियाणा में वहाँ पर, और सरस्वती रिवर के ऊपर बनाया जाना था। इसके बाद हम देखेंगे पेरू की गवर्नमेंट ने एक इन्वायरमेंटल इमरजेंसी डिक्लेयर की थी और 90 दिन तक इमरजेंसी चली थी।